स्वागत है आपका हमारे चैनल हिंदी ग्रंथ में। दोस्तो हमारे चैनल पर ही आपको मिलेगा अपने सपने का एक दम सही अर्थ। क्योंकि हमारी पूरी टीम दिन रात कड़ी मैनत से टीज से अधिक किताबों का अध्यन करती है। ताकि आपके पास बिलकुल सही और सटीक जानकारी पहुंच सके। दोस्तो दुनिया में हर कोई सपना देखता है। पर हम कई बार सपनों का मजाक उड़ा देते हैं। लेकिन इन सपनों के पीछे हर बार कोई ना कोई संदेश जरूर छुपा होता है। तो दोस्तो अगर आपने अपने सपने में शेर देखा है तो तो क्या वह बोरा फल देता है या अच्छा अगर आप यही सोच रहे हैं तो चलिए आपको इस बारे में विस्तार से बताते हैं वैसे आपको पताई है कि शेर यह से हैं को श्रक्ति का प्रतीक माना गया है और साथ ही शेर को हिंसा के साथ भी जोड़कर देखा जाता है पर अ अलावा सपने में शेर दिखने के क्या-क्या अर्थ होते हैं आईए जानते हैं अगर कोई वैक्ति सपने में शेर को वश्मे कर लेता है तो इसका अर्थ यह है कि उसे अपने हर कारिये में विजय की प्राप्ती होगी पर यदि सपने में वैक्ति शेर को वश्मे करने में अ बंद हुए दिखता है तो उसकार्थ यह है कि वैक्ति को सफल होने में रुकाउटों का सामना करना पड़ेगा पर वैक्ति अगर सूजबूच से काम करे तो सफल हो सकता है अगर वैक्ति को सपने में शेर पिंजरे में दिखाई दे जो उस वैक्ति के हुकम को मान रहा है ऐसा सपना यह बताता है कि वैक्ती की मानसिक स्टती बहुत मजबूत है और उसे जल्दी ही व्यापार में सफलता मिलने वाली है पर अगर वैक्ती सपने में किसी खुले स्थान पर शेर को देखे जो इस वैक्ती के हुकम को मान रहा है तो इसकार्थ है कि वैक्ती को आने वाले दि दिएकानागों में नये वैयापार को चलाएगा जो उसके जीवन में नई सफलताएं लेकर आए दो अगर कि इसे महिला को सपने मेंजवान श्यरों का जुण दिखाए देता है तो इसा पने का अर्थ है कि महिला के जीवन में ज्ल्दी ही नए और आकर। शक्रफ प्रेमियों का आगमन होने वाला है जिसके कारण महिला के आर्थिक हालात सुधरेंगे पर अगर कोई महिला अपने सपने में श्रीर की मांद यानि गुफा में किसी पुरुष को देखती है तो इसकार दिया है कि महिला अपनी बौधिक योगता यानि दिमाग और व्यक्तिग आनक उन्नत्ती होगी साथ ही दवंग महिलाऊं का साथ प्राप्त होगा अगर व्यक्ति को सपने में एक शीर दिखाए देता है जो इस व्यक्ति के ऊपर दहाड राहा है तो इसका आर्थ है कि वैक्ती के जीवन में भाग ये उदे होने वाला है जिसके कारण उस वैक्ती के सुख में बढ़ोत्री होगी अगर कोई वैक्ती सपने में अपने आप को शेर की सवारी करता हुआ देखता है तो ऐसा सपना वैक्ती के साहस को बताता है और ऐसे वेक्ती के जीवन में आने वाली कठिनायों को वेक्ती अपने साहस की बदूर कर देता है पर अगर कोई वेक्ती सपने में यह देखता है कि उसका बच्चा किसी शेर के सामने है और शेर उस बच्चे पर हमला करने वाला है तो यह सपना यहाँ बताता है कि उस वैक्ति के दुश्मन उसे धमकी देने वाले हैं अगर वैक्ति सपने में अपने बच्चे को शेर के हमले से बचा लेता है तो इसका आर्थ हया है कि वैक्ति अपने जीवन में कर्तब्यों का पालन करने में सफल रहेगा यदि किसी व्यक्ति के सपने में शेर उसका पीछा करता है तो उसका आर्थ या है कि व्यक्ति के जीवन में मानसिक तनाव दूर होने वाला है अगर कोई व्यक्ति सपने में सफेद शेर देखता है तो यह सभी सपने में सबसे अधिक शुब माना जाता है ऐसा माना जाता है ऐसे व्यक्ति को जीवन में तरक्की मलती है और समाजिक स्तर पर मान सम्मान मिलता है ऐसे व्यक्ति जल्द ही नई उचाईयों पर पहुंचते हैं अगर कोई वैक्ती सपने में देखता है कि एक शेर उस वैक्ती को काट रहा होता है, तो आपको बता दू कि सपने का अर्थ है कि कोई अपना जल्द ही धोखा देने वाला है. ऐसे वैक्ती को किसी पर भरोसा नहीं करना चाहिए। साथ साथ आग्याकारे भी होगा और अगर ऐसा सपना किसी शादी सुदा व्यक्ति को आता है तो इसका अर्थ या है कि उस व्यक्ति की शादी सुदाजिंदगी में प्यार बढ़ने वाला है जिस कारण उसके वन्ष की ब्रद्धी होगी अगर आपको अभी तक आई सपनों से कुछ अलग सपना आया है या सपनों के बारे में आपका कोई प्रश्न है या कोई विशेश सपना आया है तो आप हमें नीचे कॉमेंट करके बता सकते हैं जिससे हम रिसर्च करके उसका वीडियो आपके लिए बना सकेंगे हमारा वादा है कि हम आपके सपनों पर पूरे अध्यन और विसलेशन के बाद वीडियो जरूर लेकर आएंगे ये देखिए उन सभी किताबों का बंडार जिनसे हम आपके सामने प्रूफ और विसलेशन के साथ सही और पूरी तरह सटीक जानकारी लेकर आते हैं और कृप्या करके ऐसे चैनल से सावधान रहें जो वियूज के चकर में घलत जानकारी दे रहें हैं लोगों को नहीं पता कि बुरे सपने आने पर या अच्छे सपने आने पर क्या करें बुरे सपने ना आए उसके लिए क्या करें और इसी तरह सपनों को इंटरप्रेट करने का भी अपना एक तरीका होता है उसके लिए आप हमारे चैनल पर जाकर एक बार प्लेलिस्ट चेक जरूर करें अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी साथ जादा जादा लोगों को शेर करें ताकि सभी लोगों तक सही जानकारी पहुँच सके धन्यवाद